हमें हमारी बेटी चाहिए सर, उसे कैसे भी ढूण दीजे सर जो मर्गे उसे सुनने को बोल रहा है, कहां से ढूण के लाएं इन दोनों गाउं के दिश में, प्रोब्म क्या है? अपने पिटा की हाथ का मदला देने के लिए पुरे गाउं वालों को मारना है, यही चल रहा है इस काउमे मेरे बाप को मारने वाले पुरे गाउं वालों को बरना होगा तेरे से स्यादा कुछ सब मेरे अंदर भरा है ये शोदा को जिन लोगों ने भी मारा है उनमें देख को भी जिन्दा मा छोड़ना काउन है वो बाई शिवा पूरे परिवार को खत्म करने का यही सही मौका है शिवा अशकर बहेंगन भॡडऑय का भॡड़ का भाव देखा है कुछ दिनों बाद सुंगने को भी नहीं मिलेगी सोने से भी ज्यादा कीमती हो गई ये सबजियां सोचती हो तेरी शादी में सोने की जगर सबजियां खरीदू मा, हजान पार मैंने आपसे कहा है शादी की बाद करके बोर मत करो मा, आपको इस वक्त गड़े मुर्दे उखारना जरूरी है क्या खुशी-खुशी जाओ ना, मेरा मुर्ट क्यों खराब करी हो चिकी की शादी हो गई, मिकी की शादी हो गई, सविता के घर में तो नाती-पोती भी खेलने लगे तेरी शादी का सपना देखकर मैंने गुना कर दिया, जिन्दिगे पर बिना शादी के तुझे घर में बिठा के रखना है मा, आप चाहे कुछ भी बोलो, मैं अपने इरादा नहीं बदलने वाली तू क्यों इरादा बदलेगी, मत बदल पाजुवाले ललन के लली को देख, मातर तीन दीन चोटी है, उसकी पिछले मैने शादी हुई और पति के साथ वाशिंग मशिन चली गई मा, उसका नाम वाशिंग मशिन नहीं वाशिंग्टन है मेरे लिए दोनों एक जैसी ही है मेरे नसीब में तो वाशिंग मशीन नहीं लिखी है जब से टैब बुक पे उसकी 32 निकालीवी फोटो देखी है आग लग गई मुझ में अंगुठा चाप घल से कभी बाहर नहीं निकली और हनीमून मनाने सीधे चली गई वाशिंग्टन टैब बुक पे फोटो देखो उसकी मा, शादी करके फॉरण में हनीमून मनाना और सोशल मीडिया पर अपनी पिच्चेज अपलोड करना ये कोई महान काम नहीं हो के इसके बदले अपने करियर पर फोकस करना और कुछ अचीफ करना ये महान काम है हाँ, हाँ, दुनिया में तुमी तो एक महान बच्ची हो अगर तुम पढ़ोगी नहीं तो दुनिया में उथल-पुथल हो जाएगी और मेरी इच्छा तो तुमारे लिए कुछ है ही नहीं मा, कोई के मेंड़क हो क्या घूम फिरकर एक ये बात पर आजाते हो शादी, शादी, शादी भाई सब, आपकी शादी हो गई है? नहीं दीदी, आप तक कुवा रहा हूँ मुझे देखो, मैं देखने में खुबसूरत हूँ ना अब कैसे करेगी क्या शादी? किसी मंदिर पर रोक लेना, हम शादी कर लेते हैं तभी जाकर इनके दिल को ठंड़क मिलेगी पकवास बंकर, आप सामने देखे गाड़ी चलाइए आप शिंता मत कीजिए, आइम इन रिलेसंसिप एक लड़की देखे हैं, सादी करके अगले मैंने भांडूप में सेट हो जाएंगे देखा, सबकी शादी की पूंगी बजगई, बस तुई पीछे रहे गई चल्दी से तेरी शादी का दिन आ जाए आप ना ये ख्याली पुलाओ पकाना बंद कर दी जब मैं इतनी जल्दी शादी नहीं करूँगी आपकी बस रास्ते में कहीं रुके की नहीं आपको जो खाना अभी खालो और न भूके रह जाओगे मेरी फिकर छोड़ो और अपनी शादी कर ले पापा से कहना चाय में चीनी कम पत्ती स्यादा डाले कम से कम उससे अपका दिमाग तो चलेगा उनकी तो बात भी मत कर उनकी वज़े से आज ये दिन देखना पड़ रहा है मैंने कई बार उन से कहा कि मुझे एक बेटा चाहिए लेकिन उन्होंने हमेशा माना कर दिया सिर्फ तेरे लिए मा, मैं कई बार ये बात सुन चुकी हूँ अब प्लीज मुझे बोर मत कीचे वैसे भी शादी के लिए पूरी जिन्दीगी पड़ी है और नहीं तो क्या मान लो न कि मेरी शादी हो गई रच्चू ये खुश खबरी तुने मुझे पहली क्यों नहीं दी तरस गई थी मैं ये सुनने के लिए मास सबसे पहले तो आपने ये सास बहु का ड्रामा देखता बंद करो बिना ड्रामा के आपकी जिन्दीगी नहीं चलती क्या अरे रे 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 बस निकल गए तेरी शादी के चक्कर में अरे बस नहीं छूटी हैं मादा घंटा पहले पहुँच गए है तीस रुपय मांग रहे हैं दहेश थोड़ी मांग रहे हैं ज्यादा बोला ना तो चमाट पारोंगी जोड़ना अरे अकाउंट चेक कर तेरे अकाउंट में सेवेंटी रुपीज आ गया ना तो निकल अंटी जी सुनिए आपके बेटी से हमारी क्या सुनेगी रास्ताना आप हाँ जा रहे हैं तीस रुपय के लिए उससे जगडा करना ज़रूरी था क्या पैसे पेड़ पे उखते हैं क्या हएं है ऐसे में है हाई जब सब के घर जाने का टाइम हो गया तब तू आ रही है कोई चाने वाला मिल गया था क्या वो छोड़ कुछ खिला दे भूख से जहान जा रही है मॉम को छोड़ने गई थी, कुछ खाया नहीं ये क्या है? अफकोर्स, तेरी शादी का कार्ट तो नहीं होगा, पड़तों से ही अब तू मच शुरू हो जा पाथी नाइट, अच्छा, अनुवल पाथी है मैं तो उस दिन घर पर सूँगी मैडम, बॉस आपको बुला रहे है, अर्जन काम है हलो, सर, सुन्दर बोल रहा हूँ, सीओ के ओफिस है सर, आपका काम खतम कर दिया है और रिटरंस तो फाइल नहीं किये ना? हाँ सर, रिटरंस भी फाइल कर दिया है पेवक्कूप क्या सर? मंतरी जी को 10 करोड का गिफ्ट मिला था, उसका क्या हुआ? ओ, मैं तो भूली गया, सर, कल सुबह तक कर दूँगा, सर कल सुबह नहीं, आज करो, मंतरी जी नाराज है अगर इंकम टेक्स की रेड पढ़ गई क्या अगर दूआ अगर गई झाल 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 हो साइब एक मिनट हो आँ तमारा कुरियर है हो स्वारी हो प्रैक्टिस करोगे ये पापा आगाए कार्थिक एए पापा कैसा है मेरा बेटा तो आज स्कूल में क्या किया आज में मुर्गा बना था पापा फेर मुर्गा बने कितने अंडे दिये तुमने मुर्गा अन्ना नहीं देता पापा कार्थिक ये सब छुड़ो और पहले खाना खालो कार्थिक के लिए एक अच्छा सा डेकेर मिल गया है अगले हपते से भेज सकते है तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आती है क्या उसे वान नहीं डालेंगे इसे डेकेर में भेजने से आखिर तुम्हें प्रॉब्लम क्या है मैं कब तक ऐसे काम छोड़ कर घर में बैठी रहूंगी हाँ घर में पैसे की कोई कमी है क्या मैं कमा तो ज़ा हूँ कार्थिक के पैदा होने से पहले मेरा अपना करिएर था इस तरह सब को छोड़कर बैठना मुझे अच्छा नहीं लगता इससे तो अच्छा होगा कि तुम नौकरी छोड़कर घर में बैचाओ मैं कमा कर लाती हूँ, मुझे मत रोका करो पहले ही मेरा दिमाग खराब है, थोड़ा शांती से खाना खाने दो अगर करियर ही बनाना था, तो शादी क्योंकि बच्चा क्यों पैदा किया तुमने कहा था न कुछ सालों के बाद काम कर ले न ए कार्तिक, यह तुम्हारा फ्रेंड है न वो अपने ममी बापा के साथ घूमने गया है, उसने फेस्बुक पर फोटो डाले है अच्छे है, बहुत हुआ यह सब, नाई, चल अंदे, इसे नहीं जाना है, चल, अचला, अचला, अचला धरवाजा खोलो, प्लीज, धरवाजा खोलो अचला, आप में ताम करके रख दिया है इसने, रोज की छीचिक, प्लीज, झाल, इसने जाए, फोलोफ में जाता है, ए सोने, भाज़ा खोला, खोला, नाई, ब्लीज, शाला, ङोगा, और शहीं है भब użyद्रि इसाए, खोला, डोगो, वहा posso गारा है व्लीज गारी जाना लं़ाए झाल कुणता तो कर दो कर दो सुनाए वाँ पारिश होने से मौसम काफी जंडा हो गया है किस पर बिजलिया गिरा रही है खूब मज़े कर रही है हाँ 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 क्यों नहीं तेरा बॉइफ्रेंड जो है आपर उसके साथ फुल मस्ती हो रही है उसने तुझे बताया नहीं चल जूटी अच्छा बाइद अबे तेरे ओफिस वाले क्रश का क्या हुआ उसके साथ तेरी दाल कली है नहीं वहाँ तो सूखा पड़ा हुआ यार मुझे देखते उसकी हवा निकल जाती है समझ नहीं आता वो क्राइम रिपोर्टिंग कैसे करता होगा तो तू उसे प्रपोस कर दे कोई फादा नहीं यार जब देखो नेगेटिव बाती करती है अचा सून कबर्ड मेन एक रेड कलर का टॉप है वह बहुत लगी है आज ओफिस वही पहन कर जा तेरी लोट्री लग जाएगी लोट्री लगेगी कैसे मुझ पर भरोसा है मेरी बात माने की तो शादी भी हो जाएगी और बच्चे भी हलो रचना क्या हुआ चुक्की हो गई असल मैं मैं अभी सपने बच्चों के नाम सोचने लगी थी अरे वाद तो तो मुझ से भी स्यादा फास्ट है तो सच में बहुत चालू है अच्छा मुझे अपडेट डेती रहना ओके बाई और सुन, रेट्टो पेड़ बच्छा बाई लड़र बाई बाई प्रूप बाई बाई झाल झाल भाई साब भाई साब आपने नंबर नोट किये ले लो वाई रशना महारानिया जल्दी केसे आगे आज कोई फैंसीरस कॉंपेशन है अच्छा नहीं लग रहा है इडियेट्स हेलो बूलिये जल्दी से यवाला नंबर नोट करो कि हां भूलिये ट्स21 Cd 7785 लिख लिखी है मैं ये अड्रस कब तक दोगे आपको एड्रस कब तक चाहिए जितनी जल्दी हो सके मैंडम एच थोड़ा बीजी हूँ, जैसे ही मोका मिलेगा, मैं आपको एड्रेस सेंड करता हूँ, ठीके फोन रखता हूँ, भाई ओके बाई हाई, बजी हो, है हाई, ने ने आओ न, कुरसी खाली है और बताओ, तुम्हारा काम कैसा चल रहा है, चल नहीं रहा है, वही चोरी चकारी मर्डर, वैसे भी क्राइम में नया क्या होता है, अरे हाँ, याद आया, तुम्हें वो मटीरियल मंगवाया था, एक मिनिट, यहीं कही पता नहीं कहां चला क्या, मैं तुम्हें बाद में देता हूँ, अच्छा बताओ तुम्हें मेरे आर्टिकल्स में से कुछ मिला की नहीं, I mean, of course, मैंने तुम्हारे सारे के सारे आर्टिकल्स पढ़े हैं, जैसे आधी खोपड़ी, लटकती लाश, और इनसे मुझे काफी एक्चुली मैं हर रोज आर के पुरम फ्लायवर से ही जाता हूँ, पर तुम रेकॉर्ड्स का करोगी क्या, उस फ्लायवर के ओपर मैं एक स्टॉरी तयार कर रही हूँ, ठीक है, मुझे फुरसत मिलती है, तो मैं डेटाबेस से डीटेल्स निकाल कर रखता हूँ, अगर मैं मैं तुम्हें एक दो दिन में दूंगा तो चलेगा न, चलेगा, ठीक है, ओके, मिलते हैं, ठीक है, बाई, रचना, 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 अरे रुको, क्या हुआ, देखो तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ, तुम्हारा फोन, तुम बूल गई थे अंदर, I'm really sorry, कहीं भी रखने से बूल जाती हूँ, बादाम खाया हूँ, सॉरी तुम्हें तकलीफ हुई, अच्छा, फ्री हो तो कॉफी पीने चले, हां मैं चलता पर मुझे आर्टिकल पूरा करना, हां आपकोर्स, आपकोर्स, काम पहले है, प्रूरी, स्या, यह, इसे हो क्या क्या है, सर, कॉफी, थैंक्स, यह रही तुम्हारी कॉफी, तो तुम वडोद्रा से हो ना, नहीं मैं मुंबई से हूँ, अभी जस्ट सिक्स मंस पहले शिफ्ट हुई हूँ, अच्छा, बच्चा कॉनसे स्कूल जाता है, वाट, रेली, क्या मैं तुम्हें सच में एक शादी शुदा औरत जैसे दिखती हूँ, नहीं नहीं, तुम संसकारी लगे, इसलिए मैंने सोचा तुमने वक्त पर शादी कर ली होगी, तो शाहर तुम्हें समझ रही हूँ, तुम ये जानना चाहते हो कि मैं शादी शुदा हूँ या नहीं, पर वो गमला ही नहीं मिला जिसमें फूल खिला हूँ, पर जो नहीं खाता है, वो जिंदिगी भर पच्टाता है, अहां, एक पसंद आया थी, पर वो किसी और के निकली, क्या करें, तब से बस मैं और मेरी तनहाई अकेले में रहते हैं, इंट्रेस्टिंग, तो बताओ, तुमारे एक्स बॉइफ्रेंड में क्या खराबी थी, मुझसे बद्बू आती थी क्या, मेरा कोई एक्स बॉइफ्रेंड नहीं, अच्छा, एक है जिसे मैं पसंद करती हूँ, लेकिन उसे आज तक मैंने बताया नहीं, अच्छा, तुम डर किस बात का है, कर दो प्रपोस्ट, हादेत्या, एक लड़की होकर मैं उसे प्रपोस्ट करूँ, मैं इतनी भी स्चुबेट नहीं हूँ, लो, सैलरी के टाइम पर आदमी हो, जितनी सैलरी चाहिए, लेकिन प्रपोस्ट के टाइम पर लड़की बन गई, कौन मैं? अच्छा? क्या? अगर ऐसी बात है, तो मैं उसे ज़रूर प्रपोस्ट करूँगी. मेरे एडिटर का मेसेज है, मुझे बहुत सारा काम है, बाद में मिलें क्या? हाँ, कोई बात नहीं, शुरू. रचना? हम? जरा सुनो, मेरे एडिटर ने मुझे एक मुवी रिव्यू करने के लिए दो टिकेट्स दिया है, तो अगर तुम्हारी कोई फ्रेंड आना चाहे, तो मैं उसे ले चा सकता हूँ. तुम क्राइम दिपार्टमेंट में हो ना, तो तुम्हारा मुवी रिव्यू से क्या लेना देना? वो एक क्राइम मुवी है. आ, अच्छा. तो अगर मैं ये कहूँ, कि मैं भी तुम्हारे साथ जाना चाहती हूँ, तो I'm sure, तुम्हें कोई अइतराज नहीं होगा? बिल्कुल नहीं. ओके बाई. ये लड़की तो बहुत फास्ट है, उचसे भी दो कदम आ गया है. तुम्हारा ड्रस वाके लगी है. हलो? सुन्दर, गाड़ी, पोटर साइकल, और उनका फ्लाट नमर है. वाज सेकिन, बता. टाइम क्या हूआ है? एं, साड़ा गयार मैडम. सुन्दर का फ्लाट कहां पर है? है, पहले सीधा जाने का, पच्छी गाड़न आएगा, फिर खाने वाले हाथ की तरफ मोड़ जाओ. ग्ली नमम, भी खाने का फिल्दी तरफ मोड़न पर चारे हाँ. बता को चांने का यापाने का फिल्दीं थाता है? होआऑने क्या का फिल्दी जाओने का याराच फिल्दी। 폭़की ti рублей सता हैं कि व्ट पर दो ज तो हुय है हम् कि व्ट जय है सरी हादेत्य, नेक्स्ट टेलगु नहीं हिंदी मूवी देखेंगे, कम से कम सब्टाइटल नहीं देखना पड़ेगा सब्टाइटल के चक्कर में पूरी मूवी उपर से चली गई अगर मेरे पस तक्या होता तो मैं वहीं सो जाती, इससे कहीं ज्यादा अच्छी हॉरर फिल्म्स होती है लगता है तुम्हें हॉरर फिल्म्स बहुत पसंद है अब कॉर्स पसंद है, तुम्हें नहीं पसंद? पता नहीं पता नहीं, इससे क्या मतलब? मतलब मूवीज में जो दिखाते हैं वो भूत, पिशाज, आत्माएं अब कौन जाने वो होती भी है की नहीं? मेरे हिसाब से तो होती है जैसे दिन होता है तो रात होती है, जैसे अच्छाई होती है तो बुराइभी होती है उसी तरह positive energy के साथ साथ negative energy भी होती है, जिसे हम भूत, आत्मा या पिशाज के नाम से जानते हैं अब जर्नलिस्ट ने कहा है तो कोई ना कोई सच्चा है तो जरूर होगी इसमें इसका मतलब तुम्हें भी इन बातों में थोड़ा बहुत विश्वास है नहीं मतलब ना ही मैं कहता हूँ कि नहीं है और ना ही मैं बिलीव करता हूँ आदित्य उधर देखो वाइट सडी में एक औरत उसके बाल खुले हुए है उसने हाथ में मुंबत्ती पकड़ी है वह सामने से आ रही है हाँ हाँ देखी क्या खूबसरत है यार तुम सरा उतर जाओ मैं उसी ले जाते हूँ आदित्य तुम भी बाकी लड़कों कितना चांस मार रहे हो ना क्या मतलब लड़की को पीछे बिठाया नहीं कि ब्रेक बारना शुरू ताकि लड़की और करीब आजा है वह अलो बिना ब्रेक के कोई भी बाइक रुकती नहीं है और वैसे भी ये बाइक मेरे भाई की है आव वाव विरासत में मेरी है क्या, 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 क्या? मुभी के लिए थांक्स, I had a really boring time. अच्छा, मुझे एक बात पूछनी थी, आज तुम्हारा बर्दे है क्या? नहीं मेरा बर्दे नहीं है, क्यों? नहीं मतलब इतनी अच्छी ड्रेस पहनी है, नजरें सिर्फ उसी को देखती हैं, जिसे देखकर सुकुन मिलें अच्छा फ्लोटिंग बेब ब्रेक लगाते हैं, कल आफिस में मिलते हैं बाई बाई अलो, ओ मैडम यहाँ पर आईए यहाँ पर एविंग में बीटू फ्लाट कहाँ पर है वो मेरा फ्लाट है जरा दो मिनट रुकी है सर, हम जिस लड़की की तलाश करे थे, वो यही लड़की है रशने, तुमारे ही नाम है? मैं ही रशने हूँ, बात क्या है सर? एक घंटे पहले तुमारे फोन पर फोन किया था उठाया क्यों नहीं? अच्छा, वो आपका कॉल था मेरा फोन क्यों नहीं उठाया? मैं, मैं सिनिमा हॉल में थी सिनिमा? अभी तुमको जिसने ड्रॉप किया, कौन था वो? सर, हुआ क्या है? आप ये सब मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? मैंने पुछा कौन है वो? मेरा फ्रेंड है फ्रेंड है या बॉइफ्रेंड है? सुरी, मैं जवाब नहीं दूँगे, आखर ये सब क्या चल रहा है? गाड़ी में बैठो, फुलिस स्टेशन में समझाता हूँ लेकिन सर, मैं आप लोगों के साथ क्यों आउँ? आप रॉंग एड्रेस पर आएं, प्लीज चेक कीजे वो चलेगा तुम्हें, बाकी बातें पुलिस स्टेशन में बैठ के करेंगे बैठाओ, चलिए चलिए गाड़ी में बिठाइए में ये सर, ये चल चल चल, अंदर बैठ, चल सर, शाणी में बैठ, चल, बैठ, जुबी इसका फोन क्यों नहीं लिया, फोन शिनो इससे सर, सर, प्लीज आप ऐसे क्यों करें, सर, जट्टिया, ऑफिस, ये तरह बई-फ्रेंड है, ना ये वर्मा वाइन्स में कुछ राड़ा हुआ है, एक यूनिट भेजो वहाँ पर क्या है कि कल रात को ही हमारे बीच में जगडा हुआ था सर, जगडा, कैसा जगडा, रोज लड़ते थे क्या, क्या तुमारा पती दारूपी कर तुमको मारता पीटा और गाली देता था, अरे नहीं, ऐसा कुछ नहीं था सर, तो फिर, कल रात को जब वो ओफिस से घर लोटे और डिनर के लिए बैठे, तो मैंने कहा कि अब मैं जॉब के लिए अपलाई करने वाली हूँ, इसी बात को लेकर हमारे बीच जगडा हुआ, वो बहुत हुस्से में थे, फिर मैंने खुद को बेडरूम किस सब हो गया, वोट को समभा लिए, हम आपके साथ है, कमला, एक लस पानी लेकर आओ, ओके सर, लिए लो पानी, पानी बीचे, आपको बड़े सापने अंदर गुलाया है, जल जल दी चल, खर, तर अंदर ही है ना, अंदर ही है सर, तर आओ फाइल्स लेकर आ, बाराम से ब सर, ये रचना है, एंटरी गेट पर इसी के साइन थे, आखिर ये सब क्या चल रहा है सर, मुझे हाँ किसली लाया गया है, सर, सुन्दर से मिलने आज छोकरे आई थी, देखी मेरी बात का बोरा मतमालिये, क्या आपके हस्बन का कोई अफेर था, अगर था तो बताईए, आपके घर पर गई थी, और हम नहीं जानते क्यों, कौन हो तुम, और क्यों गई थी मेरे घर पर, ये कौन है सर, आखिर ये सब क्या चल रहा है, देखिये मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा है, आपका मतलब है कि, उनका इस लड़की के साथ अफेर है, देखिये रो ये मत, अब आप भर जा सती है, सुभे तक हमें पूरी जानकारी मिल जाएगे, कमला, किसी को भेज के इने घर तक छुड़वा दो, ठेक है सर, प्रभाकर, इसे अंदर बढ़ाओ, आईए, आओ चलो, खुद को सभालिए, अंदर आओ, ने उदर नहीं, यहां बैटो, प्रभाकर, सर, कौन है यह, वो सुंदर केस की सस्पेक्ट है, सर, ओ, सर, क्या कर रहे हो तुम, केस की फाइल तेयार कदा था, अभी छोड़ों इसको, मेरे साथा, लेकिन सर, सर, आप लोगों को ज़रूर कोई गलत पहमी हुई है, मैं जो पूछू, उसका सही सही जवाब दो, सुंदर क्या क्यों गई थी, कौन सुंदर सर, प्रभाकर, रेजिस्टर दो, यह नाम और फोन नमबर तुमारा ही है ना, जी हाँ सर, दोपहर साढ़े ग्यारा बज़े तुम वहाँ क्यों गई थी, सर, सर मैं वहाँ जरूर गई थी, लेकिन मैं उसे जानती नहीं हूँ सर, आप यह से मुझ से क्यों पूछ रहे हैं, इतना बड़ा गुनाह करने के बाद हम से ही सवाल पूछ रही हो, ज़्यादा भूरी मत बरो, ज़र फोटो देना, देखो, आज शाम को जब हम उसके फ्लैट पर पहुंचे तो वो इस हालत पे था, अब बताओ, क्यों मारा तुमने इसे? सर, मैंने उसे नहीं मारा, मैं उसके घर गई थी, मैंने डोर बल बजाई, जवाब ना मिलने पर मैं वहाँ से वापस आगी, अगर तुमने उसे नहीं मारा, तो फिर किस ने मारा? सर, मुझे नहीं पता किस ने मारा, यही तो हम भी जानना चाहते हैं, किस ने मारा उसे? सर, सर, मेरी बात का यकीन कीजिए, मेरा इस केस से कोई लेना देने नहीं है, सर, तुम वहाँ गई क्यों? असल में, सर, मैं एक रिपोर्टर हूँ, और टाइमस ओफ इंडिया के लिए इंटर्शिप कर रही हूँ, अपने जॉब के लिए मैं एक स्टॉरी लिख रही हूँ, उसी स्टॉरी के सिल्सले में मैं सुन्दर से मिलने गई थी, ऐसी स्टॉरी, और सुन्दर के साथ उसका क्या संबद? अब क्या बताओ, सर? बताओ! सर, आरके पुरम फ्लाइवर पर, मैं एक आर्टिकल लिख रही हूँ, वो उस फ्लाइवर पर डिवाइडर ब्लोक्स रखे हूँ है, सर, ट्राफिक चैम से बचने के लिए, लोग उन डिवाइडर ब्लोक्स को खिसका कर, वहाँ से यू टर्न ले ले लेते हैं, और चब वो चले जाते हैं, तो वो ब्लोक्स वैसे की वैसे ही पढ़े रह जाते हैं, चोकि ऑपसे डिरेक्शन से आने वाले लोगों के लिए बहुत ही खतरनाग है, इन सब से सुन्दर की मौत का क्या लेना देना, इन डिवाइडर ब्लोक्स को हट आकर यू टर्न लेने वाले लोगों को खोज कर, मैं बस उनका इंटर्व्यू लेना चाहती थी, सुन्दर ने डिवाइडर ब्लोक्स खिसकाए थे, इसने तुम उसका इंटर्व्यू लेने गई थी, यही ना? यह सर, सुन्दर नहीं वो डिवाइडर ब्लोक्स खिसकाए थे, यह तुम्हें कैसे पता? उस लाइवर पर एक बॉना भिकारी भीक मांगता है, जो लोग वो डिवाइडर ब्लोक्स खिसकाए कर यू टर्ल लेते हैं, वो उनकी गाड़ियों का नंबर नोड करता हैं और मुझे दे देता है, सुन्दर का नंबर भी उसी ने दिया था, ऐसी कहानी सिनाव जिस पर हमें यकीन हो सके, हम छोटे बच्चे नहीं है जो तुम्हारी बच्कानी कहानी उसे पहल जाएंगे, ये बच्कानी नहीं है सर, बच्कानी नहीं तो और क्या है, जलो मान लेते हैं कि सुन्दर ने डिवाइडर ब्लॉक्स खिसकाए थे, तो इसलिए तुम उसे मार दोगी, मजदाख है क्या, सर मैं तो उसके घर उसका इंटर्वियो लेने गई थी, बताया ना आपको? डिवाइडर ब्लॉक्स खिसकाना कोई ओलिम्पेक गेम है, जो इंटर्वियो लेना था? सर, बीच सड़क पर गाड़ी रोक कर, अपनी सहुलियत के लिए रोड ब्लॉक्स हटा कर, किसी को मरने के लिए छोड़ देना ये सही है? ऐसे लोगों के क्या सोच होती होगी, सर? सिविक सेंस, ट्राफिक रूल्स, क्या ये सिब इंपॉर्टन नहीं है, सर? ऐसे लोगों की सोच को समझने के लिए, मैं बस उनका इंटर्वियो लेना चाहती थी. हलो? सर, उसे केस की पूछता चल रही है. मैं जानता हूँ आप पर पॉलिटिकल प्रेशर है, बढ़ कारवाई के लिए हमें थोड़ा और समझ चाहिए. डीडिया सवाल पूछ रही है, तुम समझ रहे हो? जी, सर, मैं समझ रहा हूँ. और कितना समझ चाहिए? बस कल सुभे तक कर समय दीजे? हाँ, ठीक है, लेलो पर इस मुझिबल से पीछा चुड़ाओ. हम कुछ करते हैं. सर. टाइक, मेरे साथ हम. यस सर. सर, प्लीज. काशी, गाड़ी बहार निकालो. गाड़ी निकालो. कुमार, मेरा बैग लेख लेख हो. लाए, सर. टाइक, जी, सर. अगर कोई और केस होता, तो भेज देते हैं. लेकिन बरने वाला सुन्दर एक पॉलेटेशन का सीए था. और वो ही उसके सारे अकाउंट्स भी देख रहा था. इसलिए हर कोई हमार उपर ढंडा करना है. प्रभाकर, एक काम करो तो. जरा, उस बिल्डिंग के CC TV फोटेज, क्लोजली चेक कर लो. और सुन्दर के कॉल डीटा भी निकाल लो. और हाँ, मुझे सब मॉनिंग में रेडी जाए है. ये मेरे घरबालों ने मुझे अलग परिशान कर रहा है. जाना ही, मैं समाल लूँगा. और बार फोन क्यों कर रहे हो? एक बार कहा ना कि मैं आरा हूँ. यहाँ खाली नहीं बठाओ वाँ मैं. मैं तो यहाँ खाली बठाओ ना, मुझे भी साथ में ले लो सर. नायक सर, उस लड़की के बयान पर तुम्हारी क्या रहा है? मुझे लग रहा है कि वो सचकरी है सर, जब वो सुंदर के घर पहुची, उसी वक्त उसकी मौत हुई. ये भी तो हो सकता है कि ये इतिफाक हो. ये इतिफाक है या नहीं, यही तो खुजना है. और जो भी हो, ये केस CID में बिल्कुल नहीं जाना चाहिए. मिनिस्टर ने मुझे डायक्ट ओर्डर्स दिये हैं. ठीक, उसे रिमान होमें शिफ्ट करो, सुबह बिल दे हैं. तुनाइट सर. सुनो कमला. जी सर. रिमान होम में फोन करो और कहो कि पेपर तयार करें, ये रात को वह रहेंगी. सर, मुझे रिमान होम क्यों भेज रहें? सर, प्लीज मुझे जाने दीजिए. तुन चुप कर. कमला, आप जाईए. सर, इस वक्त तो बहुत देर हो गई है सर, और बहुत तेज बारिश भी हो रही है. हाँ, मैं जानता हूँ, पर कुछ नहीं कर सकता, जैसा कहें कीजिए. ठीक है, सर. सर, आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं? सर, मेरी बात का यकीन कीजिए. बैठी. अभी भी इन्वेस्टिकेशन बाकी, और रूल्स के हिसाब से हम आपको रात में यहां रोक नहीं सकते. अगर मुझे उसे मार नहीं होता सर, तो मैं अपना ओरिजिनल फोन नंबर, ओरिजिनल एड्रेस उस रिजिस्टर में क्यों लग क्या आती सर? देखे, सुबूतों के आधार पर शक आप पर ही जाता है. अच्छा होगा कि आपको ऑप्रेट करें. सर, जरूर कोई गलत फैमी हुए सर. सर, मेरे पास सर्फ सुन्दर का ही नहीं, दस और लोगों के अड्रेसेस भी लिखे हैं. मैं कुछ समझा नहीं. रुकिये, मैं आपको दिखाती हूँ. ये देखे, उन सारे लोगों के अड्रेसेस, जिन्होंने यूटर्न लिया था. ये सारे नंबर मुझे उसी बॉने भिकारी ने दिये थे. अगर मुझे मार नहीं होता, तो मैं उन दसों का खून करती, सिर्फ सुन्दर को ही क्यों मारती. कम से कम आप तो समझे सर, मैं सच कह रही हूँ, मैंने सुन्दर को नहीं मारा है. वेट वेट वेट, थोड़ा कन्फ्यूजन है, उस फ्लाइवर पर एक भिकारी भी था, वो कौन है? और वो तुम्हें नंबर क्यों देता है? मैं जब भी वहाँ से जाती हूँ, वो वहीं पर होता है. वहाँ से यूटन लेने वालों के गाड़ी नंबर नोट करने के मैं उसे हर बार सौरे पर देती हूँ, सर. बस इतनी सी ही बात है. तो इसका मतलब ये सारे नंबर तुम्हें उसे नहीं दिये? जी, सर. तुमने सब का इंटर्व्यू लिया? नहीं, सर. सबसे पहले मैं सुन्दर के पास ही गई थी. सुन्दर से पहले किसी राजेश नाम के आदमी का अड्रस लास्ट मंग की डेट पर लिखा हुआ है. आई मिन, वाई सुन्दर? राजेश का इंटर्व्यू क्यों नहीं लिया? ये वाला. बदाईए? असल में लास्ट मंद में मेरी मॉम मेरे पास रहने आई थी. उसी भाग दोड़ के चकर में मैंने उसका इंटर्व्यू नहीं लिया. बस इसलिए... उस फ्लावर पर जो भिखारी है क्या उसे मिलवा सकती है? हाँ, बिल्कुल सर, बिल्कुल. वो वही फ्लावर के किनारे भीक मांगता है सर. ओके, आप यहीं रुकिए. सर, आपने बुलाया मुझे? हाँ, यह गाड़ियों की कुछ डिटेल्स है, पता करो कि इनके खिलाव कोई पुलिस कम्प्लेइन है क्या. ओके सर, दो इट फास्ट. मैं दिखता हूँ सर थाइक्स. शक्ति, मुझे सुन्दर की पोस्ट मॉटम की डिटेल्स चाहिए, जल्दी से जल्दी मंगवा लो. चलो, बैटो. AP05EA2162, देखकर जल्दी बताओ, कहीं इसके उपर कोई केस तो रेजिस्टर नहीं है. मुझे पता है कि आपको अफिशल रिपोर्ट लिखने में टाइम लगेगा, पर कितना, डॉक्टर? डॉक्टर के आज रिपोर्ट मिल पाएगी? तैंकि सर्व. हाँ, कहा है वो? वो, वहाँ है सर्व. काशी, जाओ देखो ज़रा. यहाँ तो कोई नहीं है सर्व. यहाँ तो कोई नहीं है, तुमने कहा था यहीं मिलेगा? वो, रोज मुझे यहीं मिलता था सर्व. उसको टैब बुक पेज चेक करता हूँ. शायद रचना के बारे में कुछ पता चाह सेगे. यह किसका फॉन है? हलो? सर, हम लोग यहाँ पहुँच गए? यहाँ पर कोई भी नहीं है. यह लड़की छूट बोल रही है. आसपास अच्छी तरह चेक करो. वो वहीं कहीं होगा. ओके सर. अभी तक काम पूरा नहीं हुआ. जल्दी बेजो. जल्दी तरह पूरा नहीं हुआ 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 है. आओ, वहाँ जाके बैठो. कमला, क्या हुआ? सर. वो मिला वाँ? मिल गया सर. यह देखें, यही वो आदमी है जिसने इसकी हेल्प किये थी. रशना, इसी ने तुमें नमबर दिये थे? जी सर. प्रभाकर, इसको इंटरोगेशन रूम मिले जाओ. रशना, तुम इसके साथ जाओ. बताईए क्या बता चला. सर, मेरी डूटी डॉक्टर से बात वी. अच्छा. उसने बताया कि सुंदर की बॉड़ी पर खरोच के निशान नहीं है. और नहीं किसी चोट के. और उसकी मौत कितने बज़े हुए थी? उनके हिसाब से सुंदर की मौत का टाइम आधी रात के दो बज़े का है. पर वो भी कंफर्म नहीं है. टू ए-म. ओके शक्ती, युमेगो. थैंक्यू. ओके सर. शक्ती, एक कॉफी पिला दो. लाता हो सर. सर, हमने बिल्डिंग के CCTV कैमरा की फुटेज को अच्छे से चेक किया, और सुंदर की बीवी के घर से निकलने के बाद सिर्फ यही लड़की उससे मिलने गई थी. इसका मतलब सुंदर की मौत और रचना के वहाँ पहुँचने के बीच तकरीबन दस घंटे का फर्क है. हाँ, करेक्ट सर. क्या लगता है, कोई connections? सर, मैं भी वही सोच रहा था. सुंदर और रचना के बीच कोई connection होने का, ना तो हमें कोई सबूत मिला है, और ना ही इन दोनों के बीच के हिस्ट्री का आप कोई नामू निशान मिला है. मुझे लगता है कि वो लड़की सच बोल रही है, वो बेकसूर है. कैसी फाल तू कहानी है, सर. एक आदमी वहाँ से यूटन लेता है, और एक पागल आदमी उसके गाड़ी का नमबर नोट करता है, और ये लड़की उस आदमी से जाके नमबर लेती है, ये यंग्स्टर्स आज केल हमें बेवकूफ समझने लगे हैं. सर, हाँ, आजा. जिन गाड़ियों के नमबर्स आपने मुझे दिये थे, मैंने उनके डीटेल्स निकाल लिये हैं, सर. प्रभाकर, ये चाड़ करो. ए, चलो, बोट. सर, इसी कहा रहे हैं, सर, इसी कोई बेट, चल, बेट, इसी प्लीज चोड़ दीजिए, सर. बेट, बोला ना? इसी ने तुम्हें दस गाड़ियों के नमबर दिये थे? सर, हाँ, सर. तुमने ये नमबर किसी और को दिये? नहीं, नहीं, सर. तो इन सारे नमबरों का अड्रस तुम्हें देने वाला है कौन? सर, सर, मेरा एक फ्रेंड है जो आर्टियों में काम करता है. मैं उसे गाड़ी के नमबर देती हूँ और वो मुझे एड्रस निकाल के देता है. बस इतना ही, सर. आप क्या होगे, सर? तुम्हारी डायरी में जिन दस लोगों के नमबर लिखें, वो लोग मर चुके हैं, सब के सब. उन सब ने आत्म हत्या की है, ये रिपोर्ट कहती है. रचना, तुम कुछ छुपा रही हो. अगर जूट बोलोगी, तो मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता. मैं सच कह रहे हैं, सर? मुझे इस बारे में कोई जानकारी नहीं है, सर. इन अड्रेसेज और नमबर्स के अलावा, मैं इनके बारे में कुछ नहीं जानती. प्लीज बरीव मी, सर. तुमने अड्रेस पर डेट क्यों लिखी? यह देट्स उस दिन के हैं, जब उन्होंने ब्लॉक्स किसका है और यूटर लिया. यह वही देट्स है, सर. तुम्हारी डाइरी की देट्स, पुलिस रिपोर्ट्स की देट्स, उनके सिउसाइड करनी की देट्स, सब के सब एक ही हैं. तुम डाइरी में जो भी देट्स लिखती हैं, उस दिन उनकी बहुत हो जाती है, इसका बताब क्या है? वो कुछ नहीं बोल रहा है, सर. शायद गुंगा है. मुझे नहीं लगता हमें उससे कोई भी इंफरमेशन मिलेगी. अब क्या करें, सर? उसके लावा और कोई सुरग नहीं है. सर, उसकी पॉकेट से ये नोट पैड मिला है, जिस पर कुछ गाड़ियों के नंबर लिखे हैं. ये नंबर किसका है? मैं नहीं जानते हैं. रचना, ठीक से देखो और हमें बताओ. सर, हो सकता है ये नंबर उसका हो, जिसने आज ब्लॉक्स कसका है हो. और मुझे देने के लिए उस भिकादी ने ये नंबर नोट किया होगा, कि अगले दिन जब मैं आफिस जाओंगी, तो भो मुझे दे देगा. इसके लावा मुझे कुछ नहीं पता. अगर वो इंफोमेशन तुम्हें कल देता, तो टाइरी में डेट लिखती? कौन सी डेट लिखती? कौन सी डेट लिखती? अज के डेट लिखती? अगर विखती? अधर दे इसकी। नभागर, यह सर। ट्राफिक कंट्रोल रूंग जा। और CCTV फुटेज में देखो कि फ्लाइवर पर इस गाड़ी ने यू टर्न लिया थे कि नहीं। जितने ही जल्दी हो सके बताओ। सर्फ, जिस आदमी का अपता आपने मांगा था, वो पीछी की बिल्डिंग में ही रहता है। काड़ी में करो। ओके सर्फ तो भागर चला गया। तो भागर चला गया। हाँ सर्फ, मुझा कपकेचा नहीं गया। कुछ आजन हो तो मुझे पॉन करता। यहां पर मलेक को नहीं है। सर्फ, वो रहे। तेंक्यू। मलेक। यह सर्, बोलिए। नायक सर ने तुमसे मिलने को कहा था। उन्होंने मुझे कॉल तो किया था। कैसी जानकारी चाहिए अब। मलेक, वो जो आरकेपुरम फ्लाय ओवर है ना वहां से इस गाड़ी ने यूटन मा रहा था। इसके बारे में पता करो ना। शोर सर्, मैं चेक करके बताता हूं। आप बैठिये। थैंक्स रचना। आईये सार। फ्लाइट नंबर? 1504 सार। यही है वो फ्लाइट सार। क्या कर रहे हैं। बैल इस तरह बजाते हैं क्या। नेम प्लेट तो देखो। सॉरी सर, देखा नहीं। काय काम है तुमसे। क्या आपका इनाम शरत कुमार है। कौन है। कौन गंड़ी बजा रहा है। बच्चा सोर आथार उसे जगा दिया। अकल घुटने में हैं क्या। अब कौन चुपकर आगा उस बच्चे को। नेचे तुम्हारी गाड़ी है। TS-21 BC-2120 मैं तुम्हें क्यों बताओ। बात क्या है। वो गाड़ी तुम्हारी है या नहीं। हाँ मेरी है। तो क्या हुआ। इस लड़की को कभी देखा। कौन है यह। रश्णा तुमने इससे देखा कभी। नहीं सर। आरके पूरं फ्लाइवर पर तुमने योटन लिया था। हाँ तो मुझे अरेस करने आया। इसने कंप्लेंट की। वारंट है क्या। अरे कुछ नहीं। आप जाओ अंदर जाके सोजा। जाओ ना। घर में और कॉन कॉन है। इससे तेरे को क्या मतलब। कंप्लेंट है क्या। वारंट है क्या। हलो मैं लॉयर हूँ। कानून अच्छी तरह से जानता हूँ। पेपर है तरे पास। यह उठी पर हलो एए एए सुनाई नहीं देता क्या। अंदर का घुज़े जा रहा है। सर्च वारंट है क्या। कोट में फसेगा तू। समझा इसको इसको बोल की बाहर आए। सुनाई नहीं देता क्या। तु जानता नहीं मैं कौन हूँ। हलो, अरे बाहर निकल। मा मेरी बीबी है। I'm sorry. हलो, ए, मा क्या देख रहा है। बाहर निकल बाहर से। कुछ भी नहीं मिला न? पुलिस स्टेशन आकर कंप्लेइन कर देना। पर फिलाल अपना दर्वाजा बंद रखना कम रचना। हाँ, हाँ, आता हूँ। सुबह होते या जाओँगा। जरता नहीं हूँ तुझसे। अब तुझे कोट में मालूम पड़ेगा। मुझसे पंगा लेना तुझे बहुत भारी पड़ेगा। अच्छ सुनो, रमेश। तुम सुबह तक यही रुको। सर, यहाँ पे रुपना है। क्यों, कोई प्रॉब्लम है। कुछ गडबड़ो तो फोन करना। चलो रचना। मैं उसे चुप करा। सुनानी क्या। सुनानी क्या करें। आगे बचा। पुलिस की नौकरी क्या कर लिए। इन सब के खुलाम बन गया। अच्छे इसलिए उस बॉने ने इसकी गाड़ी का नमबर नोट गया दो अचीब बात है यूट अगास सुंदर की टैथ और बाके सारे मौतों से कोई न कोई कनेक्शन तो है रचना कोई ऐसी बात जो तुम भूल रही हो याद करने की कोशिश करो उसे हमें काफी मदद मिले सर मैंने आपको सब बता दिया बाहर बते कर ला बाहर बाहर शाओ बाहर बाहर अ कि टार करें सर, सर, हाँ, उन सब के डीटेल मिले तुम्हें, यह सर, मिल गए, और वो डायरी में जो नंबर लिखे थे उनके, आपको जो भी जंकारी चाहिए थी, इसमें आपको मिल जाएंगी, ओके, थैंक यू, थैंक यू सर, हाँ, ऐसा नहीं है सर, मेरी बात तो सुनिये सर, मैं तो मिनिस्टर साब के केस में ही बिजी था, तब तक यह हो गया, हाँ सर, हालाद बहुत उल्जे हुएं सर, मैं जानता हूँ कि जो लॉयर हमारी पुलिस जीप पर गिर कर मरा था, उसके यूनियन के लोग आपके पास पहुँचे हैं, सर, किसी भी तरह उन वकीलों के साथ प्रेस कॉन्फरेंस को टाल दीजे, प्लीज, मेरे लिए, ओ, ओके सर, थैंक यू सर, मैंने तुमसे क्या कहा और तुमने क्या कर दिया, मैं इन्वेस्टिकेशन कर रहा हूँ, सर, उस लड़की को रिमांड हूम भेजने के लिए कहा था, हाँ, सर, पर इस केस से उसका, तुम्हारी वज़े से मुझे कमिशनर और प्रेस के सामने शर्मिन्दा होना पड़ा, सर, सुन्दर की गाड़िय हमारे साथ थी, उसका इस केस से कोई connection नहीं है, सर, वो बेकसूर है, सर, यह देखो, सुन्दर की post-mortem report, clear suicide, सर, कुछ तो गड़बड़े, सर, इस केस को आगे बढ़ाने के लिए permission दीजे, सर, बेलकुल नहीं, तुम अब कुछ मत करो, सुन्दर का केस क्लोस करो, बस, और दूसरे केसिज हमारे एरिया में तो हुए नहीं है, भूल जाओ उससे, अच्छा, वो लड़की कहा है, interrogation room में है, सर, आओ, रश्ण, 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 हमने तुम्हारे आटियों के फ्रेंड से पूछ ताज की थी, डॉन्ट परी, उसे कुछ नहीं होगा, उस मौटन रिपोर्ट आ गई है, तुमने शही कहा था, सुन्दर की मौत में तुम्हारा किसी भी तरह का involvement है, ऐसा कोई सुबूत हमें अभी तक नहीं मिला है, तुम ज जाओगे, तुम्हारी संदगी बरबाद हो जाएगे, तुम्हारे ही भले के लिए कह रहा हूँ, इन चीजों को यहीं छोड़ दो, डियो अंडर्स्टैंड, नायक, सर, जाओ इसे घर छोड़ा, अलो, नमस्कार सर, यह सर, हाँ सर, पोस्मॉटम रिपोर्ट मिल गई है, सर सुसाइड की वज़े से केस क्लोज कर रहे है, हाँ, अपने इन्वेस्टर फ्रेंड को बता दीजे सर, उसका अकाउंट बचा हुआ है, ओके, ओके सर, थैंक्यू, रचना, तुम्हारा घर आगया, सर्य तुम बहुत ठक गई होगी, जाओ आराम करो, सर, आपको मुझ पर यकीन है ना, आई ट्रस्ट यू रचना, मैं यकीन दिलाता हूँ कि तुम्हें इस केस में कुछ नहीं होगा, थैंक्यू, स्यूड़ता है कर दो खर दो कि एक्रोड़ खर खर दो मगा कर दो कर दोड़ कर दो कर दो कर दो जो जो हम प्रॉट कर दो कर दोड़ है कर दो कर दो कर दो कि अरोगा जो कर दो कि अरो है झाल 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 हाँ प्रभाकर तुम ट्राफिक कंट्रोल रूम गय थे वो सिसी टीवी की फुटेश तुम्हें मिल गई आचा वो कुमार से भीजवा दो सर आपको हम तिनों का गुड मॉर्निंग सर वो संता ये बनता और मैं जनता आपने वो पोस्ट मॉर्टम्स रिपोर्ट देखी वो रिपोर्ट तो हम नहीं तयार की है सर जी मेरा ये कहना है कि सारी रिपोर्ट सियूसाइट की ही है सर हम बस आपको प्राण जाने का कारण बता सकते हैं परंतु यह हत्या है यह आत्मा हत्या यह सिर्फ आप ही बता सकते हैं सर मैं इन केसिस में कोई कॉमन बाट ढून रहा हूँ जैसे कि मौत का वक्त या कोई हतियार कोई ऐसा घाओ जो एक जैसा हो कुछ भी जो अलग हो या अजीब हो जी जितने केस मैंने हैंडल किया है ना मुझे तो कुछ भी अजीब नहीं लगा और आपका? सर पोस्ट माटम तो ये लोग करते हैं मैं तो से बॉड़ी उठाता हूँ आप ऐसे जानना के चाहते हैं सर कुमार आओ सर प्रभाकर सर ने आपके लिए पेपर्स भिजवाई है थांक यू सर हमें देर हो रही है हाँ आप जाहिए अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं फोन करूँ आने के लिए शुक्रिया थांक यू थांक यू सर रचना यहाँ बैठती है ना? हाँ यही बैठती है पर अब तक वो आई नहीं है ओ, ओके, थांक्स ओके हे रचना, मैं तुम्हें टून रहा था फोन नहीं उठाया और आज लेट भी आई हो तुम ठीक हो ना रचना? ने ठीक हूँ, बस थोड़ी थकान है कॉफी? अ, असल में एडिटर से हाँ, समझ गया, तुम्हें काम होगा, मैं बहुत नहीं मिलता हूँ, बाई ओके, बाई अपना ध्यान रखना एक्सक्योज मी सार, आप बिजी हैं? जी नहीं, बताईए सर, इस केस को हेंडल करते वक्त, मुझे उसमें कुछ अजीब लगा था बैठी? सर, मैं फिर से रिपोर्ट देख लूँ यह वाली नहीं सर, ओ वाली कौन सा, ये? सर, ये देखिए, यूफोर अंब्रेला इस केस में, ये निशान ही, सबसे अजीब चीज देखी गई है, सर नॉर्मली कोई भी मरते वक्त, अब्रेला कट नहीं बनाता है, सर एकदम सिधा कट करता है, पर ये सिधा नहीं है, सर ये एक ओमन नहीं है क्या? नहीं, सर फिर? सुसाइड करने वाले कनफ्यूज होते हैं, सर वो डिसाइड ही नहीं कर पाते कि सिधा कट मारें कि टेड़ा कट मारें अमरेला कट का सवाल ही पैदा नहीं होता है, ये अबनॉर्मल है, सर इस केस में, प्लेड गुमा कर, आ, कैसे समझाओं? यू जैसा? हाँ, ये ही तो इतनी देर से मैं आपको समझा रहा था, सर अच्छा, सर, लगता है अब समझ गे, अब मैं चलता हूं, सर ओके, सर, थैंक यू, थैंक यू, सर ये महजे कि इतिफाक है, हमने अल्यड़ी प्रिस्मिस स्टेट्मेंट दे दिया है मुझे अब और कुछ नहीं कहना है, प्लीज, थैंक यू, सर, दर असल ये है नयक, अब इस केस का पीछा छोड़ दो, तुम खामका टांगड़ा रहे हो, तुमारी वजह से एक लॉयर का पुलिस जीप पर गिरकर मरना, इस समय नैशनल लेवल की ब्रेकिंग निउस बन गया है सर, मैं तो उसे बचाने गया था नयक, किसी से ये मत कह दे रहा, उसकी बीवी ने स्टेट्मेंट दिया है, कि लॉयर के उपर बहुत सारा लोन था उसका घर, उसकी प्रॉपर्टी, सब कुछ जब्थ हो जाएगा, इसलिए ढर कर उससे बचने के लिए, बिल्डिंग से कूद कर उसने सुिसाइड कर लिया है सर, अब यही बताना सर, नहीं, ये, ये कोई सवाल नहीं यस सर ये क्या सर, आपसे बताया था न, सुन्दर की मौत और यू-टर्ण केस में एक कॉमन बात है, मैं वही आपको लिखा न अपनी हरकत से बाज नहीं आओगे तुम, मैंने कहा न, सुन्दर केस क्लोज हो गया है, यू-टर्ण केस कोई है ही नहीं, जाओ बहुत सारे पेंडिंग केसिस सॉल्ब नहीं हुए है, उन्हें क्लियर करो, यस सर नाय, रचना का फोन नंबर है न तुमारे पास है ना सर, अगर आपको बात करनी हो तो मैं, उसे फॉरण, डिलीट कर दो, जाओ आखिर इस यू-शेप का रास क्या है, लोग मर क्यों रहे हैं, कुछ समझ में आ रहा है इन सब की मौत हो चुकी, आखिर कौन मार रहा है इने, उझे पता लगा नहीं होगा भाईया, भाईया, मुझे माफ कर दीचे, मैं नहीं जानती थी कि ऐसा होगा यह रख लीचे, ले लो ना हलो, हलो, मेरी आवाज आ रही है, हाँ आ रही है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, बस काम का प्रेशर ज्याद है देखो रचना, मुझे से कुछ भी छुपाना मत, क्या, कल रात अगर मैंने कुछ गलत कह दिया हो, तो प्लीज मुझे मुझे माफ कर देना, नहीं नहीं आदित, तुम बेकार में इतना सोच रहे है, ऐसा कुछ नहीं है, तो फिर, अज रात को डिनर पर चलें क्या, आदित होगा, प्रभाकर से कहो, इंसे बात करें, चलो, चाल ठोकाई कराऊं तेरी, उनके साथ, अब क्या हुआ, सर्, अब क्या हुआ, सर्, आक्शली मैं आर्के पुरम फ्लावर की तरफ से जा रही थी सर्, और तभी मैंने, आजित तुम्हें बाद में कॉल करती हूँ, अब ये ट्राफिक वाली भाई, चल अपना काम करना, अरे मुन्हा, ये ट्राफिक वाली नहीं है, तुम्हेर कौन है भाई, एंजियो वाले, एक्स्टा चोचले, ड्राइविंगी टाइम पर फोन पर बात नहीं करने का, सीट बेल्ट लगाने का, अब यहां से यूटन लेंगे तो जाए कायदे कानुन स्कूल के बच्चों को बढ़ा, यहां पर ग्यान बढ़ रही है, यह धूप में खड़ी रहेंगी तो काली पड़ जाएंगी घर जा, आन दे, आवा आन दे, अचा फोटो हा, खीज, खीज, अपने बाप को दिखाना है साधी करेगा तेरे साथ, अब तुम्हारा इस केस से क्या तालुक है, सार, यह आप क्या कह रहे हैं सार, उस फ्लाइवर पर से यूटन लेने वाले हार आदमी को एक प्लान के तहत मार दिया जाता है सार, अगर वो… मैं यह मत बताओ, तुम जासूस हो यह CID, मैं तुम्हे पहले भी कह चुका हूँ, कि अगर इस केस से किसी भी तरह का तालुक रखोगी तो जरूर भस होगी मैंने कुछ नहीं किया है सर, मैं तो सिर्फ आपकी हेल्प कर रही थी सर, सर उन लड़कों की जान बचा लिजे प्लीज सर, सर कुछ कीजे सर लेकिन उनकी जान बचा लिजे हमें हमारा काम सिखाने की ज़रूवत नहीं है, हम जाते हमारा काम क्या है, गिराओ दायक, सर, जाओ और अपनी दोस्त को समझाओ सरा रचना, रचना, देखो प्लीज नाराज मत हो, इसमें तुम्हारी ही भलाई है आप लोग इतने लापरवा कैसे हो सकते हैं सर, उन दोनों की जिन्दे की खत्रे में है उन्हें कुछ नहीं होगा रचना, भिलीव मी सर, कल आपके हिसामने उस वकील की मौत हो गई सर, या भूल कैसे सकते हैं, आपने खुद देखा था देखो, मुझे अपने सीनियर की ओर्डर्स फॉलो करने परते हैं, समझने की कोशिश करो तो आप अपने सीनियर के ओर्डर्स फॉलो करें, लेकिन अगर कल उन्हें कुछ हो गया, तो उन्हें चुपने ही बैठोंगे चलाओ अब शर्म नहीं आती, रैज लेकि अपनी जिंदगी खराब करने के बजाए, खुद को फासी कि नहीं लगा लेते, आप सब आपे अबे ए राजू, क्या हो गया रहे तिर को, अबे उटना, तिर से चड़ा ली है क्या, उटना, कहां फस गया यार यजए यजए लगव यजए सर, ये लड़का इशारा करके हमें कुछ बताने की कोशिश कर रहा है, आपको कुछ समझ आया? सर, ये कौन सी जगे है? सेफ तो है ना? इसी जेल के निचे एक बेस्मेंट है, there is nothing to worry, ये यहाँ सेफ है, आज रात वो यहीं रहेंगे. कुमार, सर, बेस्मेंट की लाइट्स अफ कर दो, उके सर, उने आराम से सोने दो. का आराम वालाम झाल इस काुटे वालाम झाल्टिधा व क्रवलेंग का राफ ब्लाबाव से एके लिएर है, इसक पू grapesे है, आपहाद झाल rयूटों नहीं सर थैंक्यू अदरक वाली ये पियो थैंक्यू फर बिलीविंग इन नी आप उन्हें अपनी निग्रानी में रखेंगे तो आम शॉर उन्हें कुछ नहीं होगा इस मैं ड्यूटी रचना उस वकील के मरने के बाद मैं कोई चांस नहीं लेना चालता सर उस वकील के डेथ केस में कोई प्रॉग्रिस होई उसकी इन्वेस्टिकेशन चल रही है उस पर बहुत कर्स था और परिशान होने की वज़ा से उसने सुिसाइड कर लिया सर उस ब्रिज की यूचन का और इन सब लोगों की मौत का कोई कनेक्शन हो सकता है सर इन्वेस्टिकेशन चल रही है रचना अब इसकी अब इसकते हैं और तब से आगे पीछे आगे पीछे घूमता ही जा रहा है मुझे डर लग रहा है सर अब हम क्या करेंगे सर करने की कोई बात नहीं है लाइट सां का हां हां कर देता हूं शक्तिक बला लो हां हां सर है राजू है आरे मान को रहा है सर आपने बुला है शक्ती वो दोनों आपस में जगड रहे हैं ओके सर जाओ उन्हें कंट्रोल करो क्या हुआ रे कमीने जिस ठाली में खाता उसी में छेट करता है माना जाता है मुझे अरे आखिर मैंने किया किया है राजू ए राजू सर ये दोनों आपस में लड़ क्यों रहे है ना बोला था यू डल लेने को ना बोला था कौने चूँ तेरी बाच प्रभाद कर रख जल्दी करो सर्विलेंस रूम में आओ क्या कर रहे हो अब तक दर्मासा क्यों खुला ला मुझे तो मैं ट्राइकर तो क्या हो गया सर ये लोग लड़ क्यों रहे है तुम यही रोगो मैं देखता हूं आप रुकिये सर मैं जा के देखता हूं है यू शो आज सर समालना रुक रभाद कर जाओ और उन्हें जल्दी रोको आमें जा रहा हूं सर यहां दर्वाजा नहीं खुल रहा है अरे का अरे का ब आमें अरे क理निर ऴोग.. कि वहा हूं है रहा हूं Эप ज़ल थे वहाøं रहा रहा हना दो खुल ड़कर घखा हूं वहा हूं ज़्आए रहा है अगर दर्वासा ने खोल रहा है तो दर्वासे को तोड़ दो चलो सब लो धाके लो बचाओ मुझे बचाओ सर दर्वासा चाम हो गया हम लोग कोशिश कर रहा है खुर नहीं रहा है सर प्लीज सर बचाओ मुझे सर शर सर दशना तुम यहीं रुको मैं अभी आर क्यों दिया यो तार अब तुम मरेगा तुम लोग कर क्या रहे हो तू नहीं बचेगी तू मरेगी मैं तुझे महार डालूगा जस्ट मॉव जलो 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 शक्ति गेट ठोनो जल्दी सर यह तो लॉक है सर और इसकी चापी भी अलग है हमारे पास टाइम नहीं है सर जारी कीचिए लगता है वो बेहोश हो क्या है ताले को तोड़ दो रशना तुम सुन रही हो तुम्हारी आवास नहीं आरी है रशना मेरी बात का जवाब दो सर जालो सर तुम ठीक तो हो ना मुझे खूर रहां मुझे मारने की दंकी देरा है कौन खूर रहा है जवाब तुम अच्छा रूरा तुम्हें सर पीसे देखेए सर नहीं कुर रहा है सर भाकर ज़ए प्चारो ताला तोड़ो सर जदी कुछीए था एक्सिंगुशे लाओ मैं जा नो भर जाएं! कुछ नहीं होगा तुम्हें प्रश करो भरेवा करे ज़ल को शौJust कुछ की तुछила पंचरो दुण damaged सब्सक्राइब करें तो खोलोने जल्दी ओपन करो जनब अधर चलेंगे अंधर मचाईए सब्सक्राइब कुमार अपने पक्वास बंद करो सब्सक्राइब करें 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 अभेके जा का उसके बाद पात्म करें सर कुछ नहीं होगा हम है तरह संभल कर कर प्रभा कर बड़ता भी! अजया जो टाइजा पूंग कर दो दन्या हो गया मैं इद का चांद हो गई हो तुम तैम मिलने का कर दो आप डाइस यसर निप्लीज ओकिस किस अधर अ अ रसना वे, क्या होगा तुम, तुम रो क्यों रही हो, सब ठीक हुजाएगा I'm sorry Aditya, किसलिए? कई दनों से मैंने तुम्हे परिशान किया, पिछले एक हफ्ते से लगता है, तुम मुझे अपना नहीं समझती और इसलिए, तुम जरूर मुझे से कुछ छुपा रही हो, नहीं बताना तो मत बताओ लेकिन इतना याद रखो कि बुरे वकपर हमेशा आपने ही काम आते हैं और जानती हो, कितनी फिक्र हो रही थी तुमारी तुम्हें कोई परिशान कर रहा है क्या, कोई पीछे पड़ा हुआ है नहीं, मैं ठीक हूँ, मुझे कोई परिशान नहीं कर रहा, सर्थ थोड़ा बहुत काम का प्रेशर है ठीक है, छोड़ो इन बातों को तुम्हारे प्रेशर को कम करने के लिए, मेरे पास एक तौफ़ा है भूल गई? अरे तुमने आरकेपुरं फ्लाय ओर पर हुए एक्सिदेंट्स की रिपोर्ट मांगी थी न ये वही है, तुम्हारी स्टोरी के लिए चलो अब तो मुस्कुरा दो, जो तुम्हें चाहिए था वो तुम्हें दे रहा हूँ अरे यार ये प्रिमा जी मुझे जब देखो काम शिपकाती रहती, मुझे जाना होगा सॉरी, यू टेक एर, ओके? आप्रिमा जी, शिड्नल पर यूँ आ रहा हूँ पॉस करो, अब दूसरा कैमरा दिखाओ तुम्हारे सामने लड़ाई हूती रही, तुम्हारे ही सामने गोली चली और वो मर गए सर्फ दो दिन में तीन लोग मारे गए, वो भी पुलिस वालों के सामने कल ही मैंने तुम्हें वर्निंग दी थी ना, कि सीनिय के ओर्डर्स फॉल होंगे, फिर भी तुमने मेरी बात नहीं मानी आम सॉरी सर, कुछ तो गडबड है, कोई तो ऐसी शक्ती है जो ये सब करवा रही एंक्वारी पूरी होने तक, यूर सस्पेंड़ेट रिटेश, हाँ, मेरा नाम रचना है, मैं टाइमस आफ इंडिया में काम करती हूँ, मुझे आप से कुछ बात करनी है, किस बारे में मैं आर्कियोपूरं फ्लावर पर होने वाले आक्सिदेंट्स पर एक स्टोरी तयार कर रही हूँ, उस सिलसने में आप से बात करनी है माया और मेरी लव मैरीज हुई थी, जर्ना हमारी बेटी थी, वो फर्स्ट डेड में थी, मेरी वाइफ भी जॉब करती थी, हमारी जिंदिगी सुखुन से गुजर रही थी, रोश राम को घर लाटने के बाद मैं जर्ना के साथ घंटों केला करता था, यही लाइफ थी, सब की दुनिया थी, फिर बहुत सब, सब कुछ खतम हो गया, I'm sorry sir, उस दिन जर्ना का बद दे था, माया उसको शॉपिंग पे ले जाना चाहती थी, जर्ना बहुत ज्यादा खुश थी, वो नौ मार्च का दिन था, सर, उस अक्सिजटन के बारे में कुछ बताएंगे, आखर उस रात हुआ क्या था, माया, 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 माय राश ड्राइविंग कहकर, केस को बंद कर दिया महां समाल कर ड्राइव किया करती थी मैं जानता हूं लेकिन एक्सिडेंट की रात को एक कार फ्लाइओवर से गुज़ी थी उसी कार ने एक्सिडेंट कर दिया ट्राफिक क्यामरा में उस कार की फोटो रिकार्ड भी हुई थी पर, पर पॉलिस ने कोई इन्वेस्टिकेशन नहीं की एक रात में, सिर्फ एक रात में पूरी फैमली खो दी I'm really sorry sir, मुझे आपको ये सब याद नहीं दिलाना चाहिए था कोई बात नहीं, इसमें आपकी को गलती नहीं हाई रचना हलो, पुलिस स्टेशन से मुझे पता चला I'm sorry, मेरी वज़ा से आपको ये सब झेलना पड़ रहा है नहीं, कोई बात नहीं है, वैसे केस तो चली रहा है, सब ठीक हो जाएगा पर मुझे बहुत बुरा लग रहा है Don't feel bad, ये सब तो होता रहता है रिपोर्ट से पता चला कि उन्होंने ड्रग्स ले थी, हो सकता है उस ही का सर हो? सर, आज मैं रिटेश नाम की अकादमी से मिली थी फ्लाइवर पर हुए आक्सिडेंट में उसने अपनी फैमिली खो दी ये फ्लाइवर तुम्हारे दिमाग से निकली नहीं रहा है एक मिनट ये देखे सर, रिटेश की वाइफ और उसकी डॉटर रोड आक्सिडेंट पे मारे गए थे सर वो यहाँ अकेला रहता है सर, उसकी बातों में कुछ बहुत ही अजीब था सर आपको इन्वेस्टिकेशन करनी चाहिए रचना, बस अब बहुत हो गया, इस केस में ऐसा कुछ भी नहीं है जो तुम कहना चाहती है सर, ये मौतें आपस में जुडियें आप भी जानते हैं सुन्दर की मौत, वकील की मौत और उन दोनों बाइक वालों की मौत में शक्की सुईस सिर्फ और सिर्फ तुम पर जारीये पता है मैं इसमें शामिल नहीं हो सा ये मैं जानता हूँ, पर बाकी तो नहीं जानते न, तुम फंस चाहोगी सालों तक पुलिस स्टेशन और कोट के चकर काड़ोगी, फाइनली वो तुम्हें ही कातेल ढहराएंगे सर, उस फ्लाइवर पर जो भी यूटर्न ले रहा है, वह ही मर रहा है और आप कह रहे हैं कि मुझे चुप रहना चाहिए रचना, मैंने बहुत सी मौते देखी, बाद में कुछ नहीं होता, और तुम्हें भी यही मान कर चलना चाहिए हलो प्रभाकर कुछ सवानों के जबाब तुम्हारे लिए चानने बाँ हो सकते हैं अब मैंने ये केस शोड़ दिया है, तुम्हारी मदद नहीं कर बाँगा कर दो में वारे लिए, बाद में कर दो कर दो कि अधैने ये होता हैं सेखी हो प्रभाकर क्यांपना अब ड जए तता में टहाऊओ सेली यद कि अ कंपory पनल में यहेगरा किवारे है नप्यार्डलया यह warfare सर ये यूटरन केस की पूरी फाइल है थांक यू प्रबागर सर मुझे लगता आप बिल्कुल ठीक कर रहा है चलो तुम्हें तो ही यकिन कर सकताःड़ में बचल सक कर म कर सोल निम्हें घ्या प। टुम्हें युम्हें कर सकता है क्या हो अपिजा इतनी रात को फोन क्या सिब ठीक है ना हाँ माँ सब ठीक है शादी के लिए लड़का मिला या अभी तक ठूंडी रही है फिर से ड्रामा शुरू मत करो मा खाना खाया बस अब तेरी वारात में जीवर के खाऊंगी पापा कैसे है यहीं पड़े खर राटे ले लेके नाक में दम कर दिया है ठीक से बात करो ना मा नहीं तो मैं फोन रख हुई ठीक है और कुछ पूछना है मा मुझे बहुत डर लग रहा आ अर्चु कुछ गड़बढ है क्या हुआ बेटा के अलो अर्चु बेटा जवाब दे मा मुझे बहुत अकेला पन लग मैं उसे पसंद करती हूं और वो भी हुझे बहुत पसंद करता है तीचल में बताना क्या बात हुई तुपढ़ी लिखी है सुन्दर है तुझे कौन मना करने वाला है तिया लेके ठूड़ेगे न तो भी नहीं मिलेगी तुझे इसी लड़की मा मा बस करो ये डालोग मानने बंद करो मैं फोन रखती हूं बाए रच्चू नम्बर तो भेच लड़ टाली दो बाली जड़ दसंग कि अवर अवडर आप अश्यू अवडर लड़ लड़ वाह वाह झाल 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 कर दो कि अपना पिरोंग है जूज एक बादा लारता ह love कर दो कि अ एक इंदी एक बादा जब यहार लंदी मिंदी से घम लग लगा हूप हना लगा हु वाँ हु आए हुआ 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 कुछा ही, फ्टार, कुछा है फुछा है, प्यार! कर दो, कि अर दो दो, तो, तो, कि अरो कि अर्खरा को फिरुड कर दो, कर दो जह ए्हा हा जार दो, प्लादी! कि अर दो, बला... झाल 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 हुआ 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 है जर्ना खालो बिटा नहीं मुझे खाना नहीं खाना इस खालो तल शाम से कुछ भी नहीं खाया है लो खालो मुझे एपड नहीं खाया मम्मी मुझे औरंज चाहिए बिटा अब औरंज जिस कहां से लाऊंगी नहीं खाना है एक टुकड़ा खालो बस नहीं मम्मी प्लीज तेरा बच्चा ये तुम्हारे लिए बहुत अच्छा है खालो ममी मान जाओना, मुझे नहीं खाना है वो फोजिब नहीं करते नहीं मा, प्लीज देखो जरना, नहीं खाओगी तो ममी गुस्सा हो जाएगी चुब चब खालो मा, मेरे लिए बरुन लाई होना हाँ, हाँ, यहीं कहीं पर रखा होगा जब, जा कर ढून लो तो मेरी बेटी की मौद की वजए तुम हो आज रात उस लाईवर के डिवाइडर ब्लॉक्स जिसने हटाए हैं वो तुम हो, मैंने तुम्हें देखा मैंने कुछ देखिया मैंने अपनी आँखों देखा उस दिन तुम ब्लॉक्स हटा रही थी अपनी जलबासी मे, तुम्हें इतना भी ने सोचा कि किसे जान को खत्रा हो सकता है तुम्हें मेरी जढ़ना का कतल किया है मैं तुम्हें नहीं जूरंगी अज नहीं मारा तुम जुट मतलो हाँ मैंने वो उस भशा हाट आया थे यह जाने के लिए कि आखिर हो क्या रहा है लेकिन अक्सिदेंट के दिर वो डिवाइटर ब्लॉक्स मैंने नहीं हटाए थे मैं सच कह रही हूँ मैंने जिससे भी यह पूछो वो यही कहता है कि उसने ब्लॉक्स नहीं हटाए पर उस रात को नहीं और जर्णा उस फ्लाई उवर पर आराम से जा रहे थे जर्णा तुम्हें नीन तो नहीं आ रही ने बेटा नहीं ममी नहीं आ रही है तुमने ब्लॉक्स हटाए और हमारा अक्सिदेंट हो गया मैंने नहीं हटाए और उसके बाद, जब होश आया तो मैं एंबिलेंस में थी अक्सिडेंट के तुरंट बाद अगर इने लाया गया होता तो अच्छा होता ताफी खुन बह गया है इनके साथ एक बच्ची भी थी ना बेचारी बच्ची तो हाथसे के वक्त ही मर गई अरे रे बहुत बुरा हुआ उसकी बॉड़ी को पोस्पॉटम के लिए भेज दिया क्या हाँ भेज दिया ममी बाए जहना जहना मामी आजा मेरी गड़िया सर्फ पात साल की थी मेरा अच्छी ये भी नहीं जानती थी कि बहुत क्या होती है ममी क्या आप रो रहे हो ममी ममी को क्यो रो ला रहे हो नई नई आंटी ने कुछ नहीं किया ममी की आखो में कुछ चला गया का इसलिए अब मुझे कहानी सुनाऊगे न तुम जाकर बेट पर लेटो मैं अभी आती हूँ फिर तुमें एक कहानी सुनाओंगी ठीक है माँ गुड़नाइच जर्ना प्लीज प्लीज मझे छोड़ तो प्लीज मसाच के रहे मैंने कुछ ने किया मैंने मैंने कुछ ने किया फ्ली जोड़ो महाँ विट तो फ्लीज मझे छोड़ो मैंने क कुछ ते किया मैं यह पता कार लोगजी कि इस तें किसने डिवादर ब्लोकस हटाये तें और किसने यह टाल यह त़ॉ हेटा था मैं सच कहरए हो मैं तो मैं ज़्स जltआओ कि उस नादी काना मैं सब्सक्राइब बताओ कि प्लीज में चोड़ दो प्लीज मेरी बात का यकीन करो एक दिन मैंने देखा कि रोड ब्लॉक धाटे हुए तो मैंने उन्हें ठीफ कर दिया था मैंने दोहारी मेडी को नहीं बारा साज कहा है हूँ चलो मान लिया चीक है तो मैं एक मौका देती हूँ कल तक मुझे पता चल जाना चाहिए कि किसने मेरी बीटी को मारा है अगर एक वीक के लिए हम इन्वेस्टिगेट करते रहे आप सौरी हाँ नो इशूर अलो आदेते देखो मैं मीटिंग में हूँ बाद में कॉल करता हूँ समझने की कोशिश करो मैं मीटिंग में हूँ ओके तो मैं एक मौका देती हूँ कल तक मुझे पता चल जाना चाहिए कि किसने मेरी बीटी को मारा है मैंने उससे देखा है रचना वो मेरी हाथ की नस काटना चाहती थी बहुत हुआ रचना ये तुम्हारा वहम है मेरी मानों तो उसके बारे में सोचना बंद करो देखना सब कुछ ठीक हो जाएगा नहीं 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 सर जिसने उस दिन ब्लॉक से टाय तो उसे ढूड़ना ही होगा चाहे कुछ भी हो जाए रचना समझने की कोशिश करो अगर आप मेरी मदद नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं मैं खुद अपनी मदद कर लूँगी तुमने कुछ खाया रचना, तुम खाओ, मैं फ्रेश होकर आतूँ अगर आपको मेरी बात पर यकीन नहीं होता तो आप यह सब भी करता है तुमारी डायरी में जो दस नाम थे उनके फोटोज और डीटेल्स मैंने चेक की इन सब में एक कॉमन बात है हर जगह एक यू शेप दिखाई देता है सुन्दर, श्रीनिवासन और वो दोनों लड़के जो बेस्मेंट में मरे थे जरह यह देखो और यह कोई इतिफाक नहीं है रशना, तुमने हाली में कहीं यू साइन देखा है कुछ याद नहीं आ रहा सा सोचो, याद करने की कोशिश करो किसी तरह का पैटन या औबजेक्ट इन सब से मिलता हुआ कुछ मैंने ऐसी किसी चीज़ का ध्यान नहीं दिया सा हाँ, ठीक है, चलो चलते हैं हाँ मलिक, ओ हेलो सर आप यहाँ कोई जरूरी काम हाँ, वो नौ मार्च को आरके पूरम फ्लाइवार पर एक एक्सिडेंट हुआ था उसकी फुटेज देखनी है, येस सर, जस्से मिनिट सर, यहाँ तो कुछ नहीं है, आप उस मा बेटी वाले एक्सिडेंट की बात तो नहीं कर रहे है, हाँ सर बच्ची फ्लाइवर से रेलवे ट्राक पर गिरकर मर गई थी, ये वही केस है सॉरी सर, तब तक उस फ्लाइवर पर कोई कैमरा नहीं था कैमरा नहीं था, ऐसा कैसे हो सकता है? वहाँ पर कैमरे एक्सिडेंट के बाद ही लगाए गए सर, वो एक्सिडेंट डिवाइडर ब्लोक्स खिसकाने की वज़़ह से ही तो हुआ था मैडम, जब वहाँ कैमरा था ही नहीं, तो खोजेंगे कैसे? फ्लाइवर के शुरू और आखरे में कैमरा है ना? यस सर, वो है मुझे उनकी फुटेज दिखा ये ट्राफिक फुटेज 9th मार्च का है उस गाड़ी का नंबर क्या है? हम चेक कर लेंगे कि वो फ्लाइवर से गई या नहीं वही तो पता लगाना है सर अगर आप नंबर नहीं देंगे तो हम खोजेंगे कैसे? फ्लाइवर पर जाने के बाद अगर कोई तुरंट लोटता है तो मतलब उसने यू टरन लिया है करेक्ट? येस सर, ऐसा होना पॉसिबल है सुपर फ्लाइवर पर चड़के वापस लोटने में कम से कम 10 से 12 मिनट का वक्त लगता है तो सबसे पहले लोटने वाले ने वो ब्लॉक्स ज़रूर हटाए होंगे राइट? आपने बिल्कुँ सही कहा फ्लाइवर की एंटी की फुटिज से हम ब्लॉक्स हटाने वाले को देख सकते हैं मलिक, कैना सीधा फुटिज? जी हां, मैं दिखाता हूँ सर, स्क्रीन के इस तरफ वो ट्राफिक है जो फ्लाइवर के उपर जा रहा है और इस तरफ फ्लाइवर से उतरने वाला ट्राफिक है पहला आदमी जिसने ब्लॉक को हटा कर यू टर्न लिया होगा वो स्क्रीन के दूनों तरफ दिखाई देगा बहुत अच्य मलेक, सर, प्लीज फुटिज प्लेज करो आप इसे ध्यान से देखेगा, अगर कोई शक हो तो बताईएगा सर, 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 वो रेड जाकेट थोड़ा सा रिवाइन करना पॉस, लोको मलेक देखकर तो वही लग रहा है सर इसने पूरा फ्लाइवर क्रोस नहीं किया बीच से ही यूटन लेकर लोटाया मलेक, उस गाड़ी का नंबर निकालो, मुझे इसकी सारी इंफर्मेशन चाहिए ओकी सर, रचना, तुम गाड़ी में बैठो, मैं आप ही आए सर, इस बाइक के सामने का नंबर प्लेट नहीं है, देखे नंबर प्लेट गाड़ी के पीछ है, उसे जूम करो प्लेट नहीं है, उसे जूम करो इन सब में एक कॉमन बात है, मरने वाले को हर जगए यू शेप दिखाई देता है, तुमने हाली में कहीं यू साइन देखा रचना, उस गाड़ी वाले का नंबर और अड्रेस मिला है, क्या हुआ, सब ठीक है ना, रचना, रचना प्लेट नहीं है, वाले का नहीं है, मिला आड़ी ए्यू अट्छाए मप बयनों झाल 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 कर दो कर दो कि दो हाई है ऐलो कि अओ हलो रमिश है जैए नहीं में उसका भाई बोल रहा है कौन बोल रहा है एक मिल रच्ना तुम है बोल रही हो ही उना तुम्हें मेरे भाई का नंबर कहां से मिला और तुम उससे क्या बात करना चाहती हो यह तुमारे भाई का नंबर है हाँ दो साल पहले वो यूएश शिफ्ट हो गया बैंक्स के ओटीपी इसी नंबर पर आते हैं इसने चेंज नहीं किया पर तुम्हें यह नंबर कैसे मिला और वैसे भी यह मेरे भाई की बाई के मैं तो रोज आरके पूरां फ्लायोवर से ही जाता हूँ मलेक सब्सक्राइब आपको कुछ दिखाना है क्या है एनी प्रॉब्लम मेरे साथ आईए रचना हर बात के हद होती है अखिर हुआ है बताओ तुम ने उसे मारो दिया तुम ने ही इस आरके पूरुप्लायोवर से ब्लॉक्स अटा के यूठ लिया था वो बच्ची तुम्हारी बाजा से मर गई, तुमने इसे मार दिया अरे कौन सा एक्सिडेंट, कौन सी बच्ची मुझे कुछ भी नहीं पता तुमने लाल जाकेट में अपने भाई की बाईक से फ्लावर क्रॉस किया था मैंने चापिक कैमरा में देखा है, वो तुम हो, मैंने कभी सोचा नहीं दा देते हैं, मैंने नहीं सोचा रचनाप, मैं सालों से उस फ्लावर से आता जाता हूँ, लेकिन आज तक मैंने कोई डिवाइडर नहीं हटाया सर, इस गाड़ी को ध्यान से देखिए हाँ, इसने लाल जैकेट पहनी है और कुछी देर बाद उपजिट लेन से लोटने वाली गाड़ी को देखिए, देखा आपने? डिवाइडर को हटाते वक्त तुमने मेरी शकल देखे क्या वहाँ पर? नहीं देखा लेकिन तो फिर, तुम कैसे कह सकती होगे, मैं नहीं किया है वो रोज हजारों लोग गुजरते हैं वहाँ से उपर चड़ने वाली बाइक और उतरने वाली बाइक दोनों अलग है उस दिन भाइक की बाइक को सर्विसिंग के लिए देना था मेरे पास टाइम नहीं था, इसलिए मैं गराज नहीं जा पाया मैंने बाइक को पिक करने के लिए मेकानिक को फ्लाइओवर पर ही बुला लिया जब फ्लाइओवर के दूसरे साइट की फुटिज देखी, तब मैंने नोटिस किया सर, सेम वेहिकल, सेम कलर, सेम मॉडल, बस रिजिस्ट्रेशन नमबरा लगए अरे, इंजिन में से बहुत आवाज आगी, अच्छे से चट करना, अच्छा वाच्प करना उसके बाद हमने बाइक की अदला बदली कर ली, मैंने उसकी बाइक ले ली और वो मेरे भाई की बाइक लेकर वहाँ से निकल गया, बस इतना ही हुआ था तो तुमने डिवाइडर ब्लॉक्स नहीं हटाए थे ना क्यों हटाओंगा, मैं लाइफ में सीधा चलने वाला इंसान हो रच्णा, मैं यूटन नहीं लेता तो मैं एक मौका देती हूँ, कल तक मुझे पता चल जाना चाहिए कि किसने मेरी बीटी को मारा है सर, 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 वो लाल जाके ओ माइगाद, ये मने क्या क्या रच्णा, तुम सुन रही हो, अलो, अधित्या, तुम कहा हो, मैं तो अपने घर पर हूँ, क्यों, एक मिनिट जरा होल करना, कुई आया है अधित्या, अधित्या, प्लीज मत खोलो, दर्वाजा मत खोलो अधित्या कौन है ये अधित्या अधि приготов आटो, आटो भाईया, वे में लेबाट्मेंट, जलो जल्दी जी मैडम हलो, हलो रचना हलो, हलो हलो रचना, मैंने जो अड्रेस दिया है वो गलत है, उस लाल जैकेट वाले ने ब्लॉक्स नहीं हटाए सर मैं जानती हो कि ये आदमी वो नहीं है तुम्हें कैसे बता, वो लाल जैकेट वाला मेरा दोस्त है हम दोनों एकी ओफिस में काम करते है ओ माई गॉड, सर, सर मुझे आपकी मदद चाहिए रचना, क्या हुआ, बात क्या है सर, आप मेरी बात पर यकीन नहीं करेंगे लेकिन, लेकिन मेरे दोस्त की सिंदी की खत्र में, सर, वो उसे मार देगी, सर, आप मेरी मदद कीजिए, सर तुम घबराओ मत, मैं आप याद हूँ आगे से लेफ्ट ले लो रिटेश ? अने हमें लेफ्ट चाना है हलो कौन है घर में जवाब दो रशना रिटेश मेरे साथ है मैं वहीं आ रहा हूँ क्या आप मुझे बदाएंगे कि क्या हुआ है जिस दिन तुम्हारी वाइफ और बेटी का एक्सिडेंट हुआ था उस दिन किसी ने फ्लाय वर पर डिवाइडर खिसका दिये थे आपके कहना है का क्या मतलब है सार क्योंकि जिस गाड़ी वाले ने प्लाक्स खिसकाए थे उसने वापस नहीं लगाए जिसकी वज़ा से तुम्हारी भीवी और बच्ची का एक्सिडेंट हुआ ऐसा हमारा मानना है रिटेश हाँ हलो बोलो मलिक जिस गाड़ी ने यूटर्न लिया था हमें उसका नंबर मिल गया है और का भाई यह ना येस सर अंडेट परसंट उसका नाम और एड्रेस मुझे वाट्साइब करो येस सर बेस्टाप निटेश हाँ बेच प्लॉँ थर्टीन रिटेश मैंने तुम्हारी बीबी और बच्ची को कल रात अपने घर में देखा था मैं अपनी जर्णा की मौत का बदला लूँगी मैं किसी को नहीं जोड़ूँगी मैंने इन लोगों को भी मारा मैं तुझे भी मार डालूगी को, मैं तुझे एंपरा हुआ! अदेटिया, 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 सबलने है औदित अदित तुमें तुम झीको अदित अदित तुम ढूत बस सांस लेते रहो वो यही है जोप रहो रचना वो यही है चल्दे निक लिए सर्थ कर Till आए तुम आप ॉसम्हर करेदे अदित अदित और तो में कुछ नहीं हो नहीं हो पापा नेटेश नेटेश जर्णा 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 मेरी पेटी तु कहा चली गई थी मैं कितना परिशान था तु कहीं नहीं गई थी आप छोड़का चली गई थे मैं कहीं नहीं था पिटी मैं यहीं तुम्हारा इंतजार कर रहा था अब तुम्हा गई हो मैं कहीं नहीं जाओंगा तुम्हारे बिरह नहीं रह सकता मैं माया, तुम लोट आई? तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, और उसकी जान क्यों बचाई? माया, तुम कैसी हो माया? वो ज़र्ना की मौत का सिम्मेदार है, मैं उसे छोड़ूगी दूँ. माया, एक्सिडेंट वाले तिन, मैं घर लौट रहा था. हेलो, हैपी बच्रे कुरिया. आप कहा है? आप घर क्यों नहीं है पापा? बस रास्ते में हूँ बेटा, यहाँ पानी बहुत बरस रहा है, राफिक भी बहुत ज्यादा है. पापा, आप मेरे लिए गिफ्ट ला रहे हो ना? अरे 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 भू तो भूली गया, कोन ममी को दो दरा? ममी, पापा! कहां हो तुम? मैं ज़र्ना का गिफ्ट मैं ऑफिस में भूल गया हूँ. तुम बागी की शॉपिंग करो, मैं गिफ्ट लेके घर पहुचता हूँ, ठीक है? ठीक है, घर जल्दी आना. कुछे ज़र्ना का विफ्ट लोगर थी आना. आपू सॉरी मैया, मैं अच्छा भूल थी गल्दी की वजे से वेरा पुरा परिवार महरा जाएगा। क्यों आपी, आराम से। क्यों आपू आपना जाए आपा। अजेता कहरी साथ तो वो ब्लॉक्स भटाने वाला कोई और नी बल कि रिदेश ही था माया मैं आइम रेली वेरी सॉरी माया मचो मुझे माया माया तो रटो मुझे साथ इनने मेरी जर्णा को मारा मेरी सारी दुनिया मेरे सब से सब के सब मेरी जर्णा के साथ चुड़े हुए थे तुम्रे सारे तोर दुनिया मैं तुम जर्णा के को लियो मम्मे जर्णा पिता प्लिस पापा को मत मारो I'm sorry, पेटा I'm sorry पापा थे कुछ नहीं गिया मैं मैं कुछ नहीं करूगी पेटा तुम रो मत मैं मैं कुछ नहीं करूगी तुम्हें जसमें खुशी मिल मैं भाई करूगी पेटा में वह भेस्ट लगा को जितने करूंगे एटेश एटेश! एटेश एटेश तोन एट! मेर एटेश! एटो! माँ! प्रोड़ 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 प्रोड जरणॉ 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 GINA! चिर्न आरिख, GINA ! GINA! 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 GINA तुम्हें बहुत याद करती है वो तो यह भी नहीं जाती कि वो मर चुकी है डनी कहा हैente Ameri कहा है कि रठ लगाए रहती है और म he trying to buildीं अमें उसे क्या बता हूं? कि उसकी मौत की मजए उसके डाड़ी ही है तुम इस उतरत के साथ सितर हो यहीं तुमारी सवसा है माया, मुझे छोड़कर मच जब माया माया, माया मच जब माया प्लीज, प्लीज माया मच छोड़कर जब मुझे माया वम अག पाया अन्से हिएरी तो अन्से हिंग है उलाओ प्श の नहार धρ'र्ण आज़ करी उत करना है believing direct करी करते हैं है, ौसायमन उलाओ। जल으로 ऊड़ी है? झाल झाल